आईफोन को सैलेंड कैसे करे आईफोन 10, आईफोन 12, आईफोन 13 जो भी आपका आईफोन रहेगा उसको आप जो अपने आईफोन को सैलेंड कर सकते हो एक क्लिक करके देखे दोस्तों यहाँ पर आपको सैड वी इस तरीके से आपके आईफोन पर जो है बटन दिखाई देगा इसी से आप जो है सट से यानि कि एक क्लिक करके इसको सैलेंड कर सकते हो और सैलेंड को आउप कर सकते हो यानि कि silent अपना iPhone कर दोगे तो कोई भी आवाज बगर नहीं आएगा आपके iPhone पे ठीक है और यहाँ पे आप जो है अगर silent को हटा दोगे तो आवाज बगर आ जाएगा तो यहाँ पे आपको लिखा वो मिल जाएगा यह देखिए silent अभी off है और यहाँ पे मैं इसको silent कर दूँगा तो यह हो जाएगा तो दोस्तों यह बहुत ही कमाल का बटन यहाँ पे दिया रहता है iPhone कमपनी वाले लोग ठीक है यह बहुत काम का चीज है दोस्तों अगर आप जो है कहीं भी movie या फिर theater गए होगे movie या देखने के लिए और आपका जो iPhone है उस पे जो है किसी ने call कर दिया है ठीक है ना call कर दिया है तो ringtone बजना सुरू हो जाते है जिससे आपके आसपा जो भी बैठे रहेंगे seat पे तो उनको जिश्टब हो जाएगा तो आप जो है जल्दी से यहाँ पे बस एक क्लिक कर दो और silent कर दो इससे क्या होगा आपका जो iPhone रहेगा तुरन जो है silent हो जाएगा ठीक है ना जैसे कि example के लिए आप जो है iPhone रखे हुए हो और आपका कोई दोस्त जो है android mobile, vivo, opo, realme जो भी रखा हुआ है उसके में call आता है तो ringtone बजना सुरू हो जाता है उसको क्या करना पड़ेगा दोस्तो जिससे उसका जो mobile रहेगा वो silent हो जाए तो उसको इस तरीके से notification विए उपन करना पड़ेगा फिर silent पे click करना पड़ेगा जो की time लग जाता है जिससे बाकी के लोग डिश्टब हो जाते हैं लेकिन iPhone में आपको बटन दे दिया जाता है जिसको आप तूरंत ऐसे क्लिक कर दो silent हो जाएगा फट से तो यह बटन आपको मिल जाएगा दोस्तो उसी के लाएगा जो आपको बटन दिखाई देगा इससे आप कर सकते हो